Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं Sainik School एंट्रेंस एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आ चुका है तो राउंड वन के अकॉर्डिंग कितने मार्क्स पे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। इस सीरीज़ में मैं इंडिया के सभी गवर्नमेंट सैनिक स्कूल्स को कवर अप कर रहा हूँ, जिनका एक कंप्लीट प्लेलिस्ट आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगा। इस वीडियो में मैं जम्मू एंड कश्मीर में सिचुएटेड जो गवर्नमेंट sainik School है नगरोटा में, उनके बारे में जो कट ऑफ मार्क्स गए हैं उनके बारे में चर्चा करने वाला हूं कि क्लास सिक्स क्लास नाइन्थ में बॉयज़ या फिर गर्ल्स का, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हों, जैसे कि जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी या फिर वो डिफेंस कैटेगरी से हों, इन सभी के जो कट ऑफ मार्क्स हैं वो कितने गए हैं उनके ऊपर हम लोग यहाँ पे एक चर्चा करेंगे। सो, आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले आप सभी को इन्फॉर्म करना चाहता हूँ, हमारे तरफ से Sainik school, Military school, RIMC, Gurukul, Oak Grove and other various competitive exams के लिए Online Classes अवेलेबल हैं। अगर आप हमारे साथ जुड़कर Online Classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर double seven three seven six five three four six eight पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। एंड आज का सेशन सबसे पहले मैं बात करूंगा नगरोटा में क्लास सिक्स में होम स्टेट के बच्चे की कट ऑफ की। अब यहाँ पे होम स्टेट का मतलब क्या है, देखिए आप अगर जम्मू एंड कश्मीर के डोमिसाइल हैं और जम्मू एंड कश्मीर में नगरोटा में अप्लाई कर रहे हैं तो 67% सीट्स जो है वो आपके लिए रिजर्व होता है। इसी को हम लोग बोलते हैं होम स्टेट की कैटेगरी। अब होम स्टेट में भी जो गर्ल्स थी उनके पेरेंट अगर डिफेंस में थे तो 252 मार्क्स पे सिलेक्ट हुई हैं, जबकि बॉयज़ 256 मार्क्स पे सिलेक्ट हुए हैं। सेम एज ओबीसी के अंदर जो चाहे ये जम्मू एंड कश्मीर हो या लद्दाख से भी हो तो उनको भी काउंट किया गया है। ओबीसी से हो तो गर्ल्स 217 पे, जबकि बॉयज़ का 185 मार्क्स पे यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। इसके अलावा एससी कैटेगरी से गर्ल का 238 पे, जबकि बॉयज़ का 237 पे यहाँ पे सिलेक्शन हुआ। एसटी कैटेगरी से गर्ल्स का 261 पे, जबकि बॉयज़ का 220 मार्क्स पे यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। सेम एज अगर जनरल कैटेगरी की बात करूँ तो गर्ल्स 262 जबकि बॉयज़ 252 मार्क्स पे यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं। एंड अब आपको लग रहा होगा कि गर्ल्स के मार्क्स ज़्यादा क्यों हैं, तो इसका सीधा सा रीज़न ये है कि गर्ल्स के लिए नंबर ऑफ सीट्स कम थी, बॉयज़ के लिए ज़्यादा थी, इस वजह से बॉयज़ का कट ऑफ मार्क्स जो है वो कम रहा है। इसके बाद बात करता हूँ अदर स्टेट की, चूँकि 67% तो वहीं के लोग फिल कर सकते थे, बाकी की seats other all over India से कोई भी आ सकता था। तो उनमें क्लास सिक्स में जो गर्ल हैं बिहार से जनरल 273 पे, हिमाचल से एसटी का 228 पे, मध्य प्रदेश से ओबीसी का 264 पे, जबकि महाराष्ट्र से एससी का 236 और राजस्थान से डिफेंस का 251 पे सिलेक्ट हुई है।
जबकि बॉयज़ की बात करूं तो बिहार से जनरल 270 मार्क्स पे, हिमाचल प्रदेश में एसटी से 229 मार्क्स पे, कर्नाटका से एससी 247 पे, मध्य प्रदेश से एससी 240 पे, राजस्थान से 260 पे डिफेंस कैटेगरी में, जबकि ओबीसी में 261 में और जनरल में 268 में सिलेक्ट हुआ है। उत्तराखंड का डिफेंस पर्सनल 261 पे, उत्तर प्रदेश का ओबीसी 262 पे और उत्तर प्रदेश का जनरल सिविलियन 268 मार्क्स पे यहाँ पे सिलेक्ट हुआ है। इसके बाद बात करते हैं क्लास नाइन्थ की। तो देखो क्लास नाइन्थ का 400 मार्क्स का पेपर होता है। इस 400 मार्क्स के पेपर में जो होम स्टेट है वहाँ पे गर्ल के लिए एक भी सीट अवेलेबल नहीं थी, बॉयज़ के लिए सीट अवेलेबल है। तो बॉयज़ की सीट में होम स्टेट यानी कि जम्मू एंड कश्मीर के डिफेंस के बच्चे का 356 में, जबकि जम्मू एंड कश्मीर या लद्दाख के ओबीसी के बच्चे का 252 में, एंड जम्मू एंड कश्मीर या लद्दाख में होम एससी का 310 और जनरल का 346 मार्क्स पे यहाँ पे सिलेक्शन रहा है। इसके अलावा अगर अदर स्टेट की मैं बात करता हूँ तो अदर स्टेट से बिहार से ओबीसी का लड़का 336 पे, जबकि हिमाचल से एससी का लड़का 290 पे और उत्तर प्रदेश से सिविलियन जो है वो 372 मार्क्स पे यहाँ पे सिलेक्ट हुआ है। तो ये था हमारा complete cut off marks Jammu and Kashmir के sainik School से रिलेटेड। इसके अलावा बाकी सैनिक स्कूल्स के भी कट ऑफ मार्क्स हमारे यहाँ पे अवेलेबल है, आप प्लेलिस्ट को क्लिक करके प्ले कर सकते हैं। एंड ऐसे ही रेगुलर इन्फॉर्मेटिव सेशंस हम आपके लिए लेकर आते हैं, उन सभी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। एंड अगर हमारे साथ जुड़कर लाइव क्लासेस से प्रिपेयर करना चाहते हैं तो 7737653468 पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।